बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Single piece niqab. ये वन पीस niqab होता है, Single piece जो हम Nose piece लगाते हैं, तो इसे जो है सिलना बहुत ही आसान है। आप इसे जो है वो प्लेन फैब्रिक से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आज आपको जॉर्जेट के फैब्रिक पे बनाना सिखाऊंगी। तो आ, हम जो है आज बहुत आसान तरीके से इस Nose piece को बनाना सीखेंगे। देखिए ये इस तरह की होती है, मैंने इसे लगाया है। ये जो दुपट्टा है ये जॉर्जेट का है और मैंने यहाँ पे आधा मीटर लिया है। तो मैं इसे आपको खोल के दिखा देती हूँ। ये दुपट्टा जो है थोड़ा पतला होता है, आप देख सकते हैं, ट्रांसपेरेंट बिल्कुल इसमें से दिखाई देता है। देखिए इसमें से हाथ दिखाई दे रहा है। तो हम जो है इसे डबल करेंगे, तो डबल करने के बाद में इसमें से नहीं दिखाई देगा। तो यहाँ पे हम अगर इसे डबल करके यूज़ करते हैं तो इसमें से हमारा चेहरा नहीं दिखाई देगा। अगर आपको और भी ज़्यादा मोटा करना है तो आप इसे ट्रिपल भी कर सकते हैं। तो मैं इसे जो है वो डबल करके आज बनाना सिखाऊंगी। तो हम जो है फैब्रिक को इस तरह से पहले डबल कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे इस तरह से फोल्ड कर लिया है, दो लेयर हमने यहाँ पे रखा है। तो सबसे पहले हम जो है इस कपड़े को सीधा करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पिन लगा देती हूँ। आज का वीडियो जो है थोड़ा सा देखिए ब्लर हो रहा है क्योंकि आ, मुझे लगता है अब दूसरा मोबाइल लेना होगा। इसका कैमरा जो है वो ज़्यादा अच्छा नहीं है। इसकी जो मैंने देखिए यहाँ पे लेंथ ली है आ, वो मैंने फोर्टीन इंच ली है इस तरह से। तो लेंथ हम इसकी फोर्टीन इंच कर लेंगे। सब तरफ से हम इसे बराबर करना है। और जो इसकी विड्थ है मैंने एटीन इंच ली है। उसके बाद में हम इसकी cutting कर देंगे। उसके बाद मैंने दोबारा से कपड़े को देखिए इस तरह से फोल्ड किया है। अब हम इसमें से स्ट्रिप कट करेंगे। तो मैंने स्ट्रिप के लिए यहाँ पे डेढ़ इंच चौड़ी स्ट्रिप को मार्क करके इस तरह से रख दिया है। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। और ये स्ट्रिप मैंने जो है वो थर्टीन इंच लंबी रखी है। ये आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको टाई करने के लिए ज़रूरत है उतना आप इसको रख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे इसकी cutting कर ली है। अब हम इसे जो है बीच में से कट कर देंगे। दो स्ट्रिप हमें तैयार करनी है। तो यहाँ पे देखिए हमने कट कर दिया है, दो स्ट्रिप हमारी हो गई है। हमें जो है इसे डबल फोल्ड करके इस तरह से Silai लगानी है इसके अंदर। उसके बाद में हमने जो ये पीस तैयार करके रखी थी, देखिए इसे हमने डबल किया था, इसे हम खोल लेते हैं पहले। तो इसे हम पहले इस तरह से उल्टा करेंगे और इसमें जो है हमें इसमें तीन तरफ जो है वो Silai लगानी होगी। तो इसे पहले हम बराबर कर लेते हैं। यहाँ पे तीनों तरफ हम Silai लगाएंगे, लेकिन हमें बीच में थोड़ा सा गैप छोड़ना होगा। जब हम Silai इसके अंदर लगाएंगे तो थोड़ा गैप हम छोड़ के उसके बाद Silai लगाएंगे ताकि हम उसे पलट सकें। तो सबसे पहले हम जो है वो स्ट्रिप तैयार कर लेते हैं। तो स्ट्रिप को हमें इस तरह से डबल फोल्ड पहले करना है। दोनों तरफ से हम पहले फोल्ड करके फिर दोबारा से बीच में फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से आपको फोल्ड करना है और बिल्कुल साइड से हम इसमें Silai लगाते चले जाएंगे।
आज की video में मैं आपको जो है वो सिंपल Nose piece सिखा रही हूँ। उसके बाद जो है दो तीन टाइप की अलग अलग मैं Nose piece इंशाल्लाह सिखाऊंगी। तो ये डोरी देखिए हमने तैयार कर ली है। उसके बाद में जो है इस डोरी को हमें इस फैब्रिक के अंदर डालना है। यानी ये जो हमने Nose piece कट करके रखी थी इसे जो है हमें पलट के जो Silai लगानी थी, Silai लगाने से पहले जो है हमें इस डोरी को इसके अंदर डालनी है। यानी हमने जो ये स्ट्रिप तैयार करके रखी है वो हम अंदर की तरफ कर देंगे। देखिए इस तरह पहले आपको बराबर कर लेना है नीचे के हिस्से पे। यहाँ पे हम पिन लगा देंगे ताकि जब हम इसके ऊपर Silai लगाएं तो ये कपड़ा बिल्कुल भी ना हिले। तो यहाँ से हमने देखिए पिन अप कर दिया इसे। उसके बाद में हम यहाँ पे भी इसका सेंटर पॉइंट लेंगे और उससे ज़रा सा नीचे हम इस स्ट्रिप को रखेंगे और यहाँ पिन लगा देंगे। यानी यहाँ से जो है हमें Silai करनी होगी। देखिए इस तरह से मैंने इसमें पिन लगा दिया है। सेम इसी तरह हम दूसरी तरफ भी करेंगे। इसे पहले हम बराबर करेंगे। तो इसे भी हम यहाँ से पहले पिन लगा देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर भी जो है दूसरी वाली हमारी स्ट्रिप इसके अंदर डाल देंगे। देखिए ये इस स्ट्रिप को जो है वो हम अंदर की तरफ करेंगे। यहाँ पे हम पिन लगा देंगे। उसके बाद में हमें Silai लगानी है। तो यहाँ पे हम Silai लगाते चले जाएंगे, लेकिन यहाँ पे थोड़ी दूर हमें जो है वो Silai छोड़ देनी है ताकि हम जो है इस Nose piece को पलट सकें। तो यहाँ से हम Silai लगाएंगे तो यहाँ पे हम डबल कर देंगे Silai को, जहाँ पे हमने स्ट्रिप को अंदर की तरफ डाल दिया है। उसके बाद से हम एक पैर की दूरी पर से हम Silai लगाएंगे। ज़्यादा किनारी पर से लगाएंगे तो जब हम पलटेंगे तो ये कपड़ा जो है वो खिसक सकता है, क्योंकि ये बहुत ही पतला जो है कपड़ा होता है। देखिए हम इस तरह से Silai लगा देंगे। फिर दोबारा से हम Silai लगाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए हमने Silai से लगा दिया है। अब जो खाली वाला हिस्सा था वहाँ से हम इसे पलट लेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से हम इसे पलट देंगे। तो उसके बाद में हमें जो है इसका पॉइंट निकालना है। तो हम सीधा से ही इसका पॉइंट निकाल लेते हैं इस तरह से। दूसरी तरफ भी हम इसका पॉइंट निकाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इसका पॉइंट निकाल दिया। उसके बाद ये जो खुला वाला हिस्सा इसे हम बंद करेंगे। तो उसके लिए हम यहाँ साइड से बिल्कुल Silai लगाएंगे। ये जो हिस्सा हमने सिर्फ फोल्ड किया था यहाँ पे हमने जॉइंट नहीं लगाया है। यहाँ पर भी हम बिल्कुल किनारी पर से एक Silai लगाएंगे। यानी अब हमें चारों तरफ Silai लगानी है। इस तरह से देखिए हम घुमाते चले जाएंगे।
उसके बाद जो है देखिए हमें इस तरह से सिलाई लगानी है। जहाँ पे हमने स्ट्रिप डाली थी वहाँ पे दोबारा से हमने डबल किया ताकि ये निकले नहीं, और हम कपड़े को ऊपर नीचे से बिल्कुल बराबर करते चले जाएंगे। तो यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे बिल्कुल साइड से, और जो हमारा खुला वाला हिस्सा था जहाँ से हमने इस Nose piece को पलटा था उसे भी हम बराबर करते हुए बिल्कुल इस तरह से देखिए इसे बराबर कर देंगे दबा के, और फिर इस तरह सिलाई लगाएंगे। तो ये हमारा देखिए खुला वाला हिस्सा, इसे अब हम बंद कर देंगे सिलाई लगा के। तो यहाँ पे हमारी देखिए Nose piece बिल्कुल तैयार है। बहुत ही आसान और जो है बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल ये Nose piece रहती है, और ज़्यादातर जो है हम लोग यही वाली Nose piece यूज़ करते हैं। डबल वाली भी रहती है पर वो ज़्यादा हम यूज़ नहीं करते हैं। तो इसे मैं आपको पहन कर भी बताऊंगी। वीडियो अगर मेरा पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस Nose piece को पहना है और मुझे बहुत ही ज़्यादा ये कंफर्टेबल लगी, बहुत ज़्यादा पसंद आई है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। था कि आप इस तरह के Nose piece बनाना सिखाएँ, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे देखिए जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है। ये दुपट्टे वाला फैब्रिक रहता है, ये पतला है। तो आज हम इसके अंदर बनाने वाले हैं। अगर आपके पास नॉर्मल ब्लैक कपड़ा है तो आप उससे भी बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए बस हाफ़ मीटर या उससे थोड़े से कम कपड़े की ज़रूरत है। तो मैंने यहाँ पे देखिए दुपट्टे को डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इसकी चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए 15.5 इंच पे निशान लगा दिया है और हमने जो है थोड़ा थोड़ा सा इसमें सिलाई में भी लेना है, तो ये हाफ हाफ इंच कम हो जाएगा। उसके बाद में हम इसकी लेंथ ले लेते हैं। तो लेंथ के लिए मैंने यहाँ पे 18 इंच मार्क कर दिया है। तो ये भी आप अपने हिसाब से लंबी या चौड़ी रख सकते हैं, स्क्वायर भी रख सकते हैं, आप चाहें तो इसे शेप दे सकते हैं नीचे से राउंड शेप। तो बस हम इसे इस तरह से स्क्वायर में बना रहे हैं। इसे हम पहले सीधा कर लेते हैं इस तरह से, क्योंकि ये कपड़ा पतला है इसलिए हमने यहाँ पे डबल किया है। लेकिन अगर आप सिंगल कपड़े से बना रहे हैं तो बस आपको साइड से फोल्ड करना होगा। तो अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। इस तरह की जो Nose piece है वो आजकल ट्रेंड में है, लोगों को बहुत पसंद आती है। पहले तो स्क्वायर में मतलब सीधी बनाई जाती थी, एकदम स्ट्रेट सामने का हिस्सा रहता था, लेकिन इसके अंदर जो है थोड़ा सा डिज़ाइन रहता है ऊपर की तरफ। तो यहाँ पे हम पहले मार्क कर लेंगे जितना गैप हम बीच में छोड़ने वाले हैं अपनी आइज़ के लिए। तो यहाँ पे मैंने देखिए फोर फोर इंच पे मार्क कर दिया है। आप अपने हिसाब से यहाँ पे जगह छोड़ सकते हैं बीच में। यहाँ पे देखिए इसे बराबर कर लें इस तरह। तो आप इस तरह से भी मार्क कर सकते हैं। जो बीच वाला हिस्सा रहता है हमारी आँख वाला हिस्सा, वो भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे बीच का हिस्सा जो है वो जो है थोड़ा सा ज़्यादा छोड़ेंगे तो वो अच्छा रहेगा। तो मैंने यहाँ पे देखिए मार्क कर दिया फोर इंच पे। फिर इसे हम इस तरह से कट लगा लेंगे। तो बीच का हिस्सा जो आपको मिलेगा वो पौने आठ इंच के करीब मिलेगा। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ बीच में थोड़ा सा गहराई देंगे हम। हाफ इंच से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे हल्का सा गहरा किया है। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं इस तरह से। तो इस तरह जब हम साइड वाला हिस्सा जो हमारा बेल्ट रहेगा ऊपर वाला हिस्सा उसके अंदर डालेंगे तो ये बीच का हिस्सा जो है वो थोड़ा सा गहराई में आएगा, तो वो अच्छा दिखाई देगा।
तो ऊपर वाला बेल्ट बनाने के लिए हम यहाँ पे पेपर कैनवास यूज़ कर रहे हैं। अगर आपको और ज़्यादा मतलब कड़क बनाना है तो आप जो है वो बुकरम यूज़ कर सकते हैं, जो कि स्टिक करने वाला होता है, वो महंगा आता है थोड़ा सा। और ये जो पेपर पेस्टिंग होता है ये सस्ता भी आता है और ये घर में अक्सर मौजूद रहता है। तो यहाँ पे हम इसकी लेंथ ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ से यहाँ तक देखिए एटीन इंच पे मार्क करना है। तो और चौड़ाई जो है वो हम यहाँ पे थ्री इंच के करीब लेंगे। तो हम थ्री इंच के करीब यहाँ पे मार्क कर देते हैं। लेंथ जो है मैंने यहाँ पे एटीन इंच ही रखा है। तो इसे हम सीधा कर लेते हैं इस तरह से और इसके बाद हम cutting कर लेंगे। इतना हिस्सा कट करने के बाद में हम इसके अंदर शेप देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे cutting कर लिया है। इसे अब हम जो है फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से। अब हम इसके अंदर जो है शेप देंगे। तो इसे पहले इस तरह फोल्ड कर लें, उसके बाद में हल्का गहराई से हम शेप देंगे। देखिए इस तरह से, जैसा आप यहाँ पे पिक्चर में देख रहे हैं मैंने इसे पहना है। तो Half इंच हम एक्स्ट्रा रख देंगे नीचे की तरफ और ऊपर हम यहाँ पे मार्क करना शुरू करेंगे 2.5 इंच पे। देखिए इस तरह। ये भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको आगे की तरफ ज़्यादा नोक निकालनी है तो आप जो है वो पौना इंच तक कर सकते हैं, लेकिन मैंने Half इंच ही लिया है। मैंने बहुत ज़्यादा जो है इसकी नोक नहीं निकालनी है आगे की तरफ। तो बस इतना ही हम गहराई देंगे और सीधा कर देंगे इसे। तो जैसे मैंने यहाँ पे मार्क किया है बस वैसे ही हम इसे कट कर लेंगे। तो इसे पहले पिन लगा देते हैं, उसके बाद में हम इसकी इस तरह cutting कर लेते हैं। और ये जो बेल्ट रहेगा अगर आप चाहें तो इसे चौड़ा भी बना सकते हैं अपने हिसाब से और लंबाई भी आप बढ़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए इसे शेप दे दिया इस तरह। उसके बाद में हमें जो है इसे आ, हमारा जो फैब्रिक है उसके ऊपर पेस्ट करना होगा। तो देखिए ये बहुत ही ज़्यादा पतला है, आप देख सकते हैं। तो इसके ऊपर हम प्रेस से इसे अच्छी तरह से बिठा लेंगे। लेकिन हम फोल्ड करते हैं तो इसमें से देखिए वाइट दिखाई दे रहा है। तो हमें जो है इस कपड़े को फोर फोल्ड करना होगा ताकि जो अंदर का ये पेपर पेस्टिंग है वो दिखाई ना दे। देखिए इस तरह से देखिए ये दिखाई दे रहा है। तो हम इसे पहले डबल फोल्ड करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने इसे डबल फोल्ड किया है। उसके बाद में हम इसे यहाँ पे प्रेस से चिपका देंगे। उसके बाद फिर हम वापस से फोल्ड करेंगे तो ये हिस्सा हमें नहीं दिखाई देगा और बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये लग जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे इस तरह रखा है, मैंने पिन लगा दिया है पहले। उसके बाद में इसे हम इस तरह फोल्ड करेंगे। तो आप चाहें तो पहले एक Silai लगा दें, उसके बाद में इसे यहाँ पे अटैच करें। तो इसे हम देखिए इस तरह से पहले सीधा कर लेते हैं। यहाँ पे हम इसे प्रेस से बिठा देंगे अच्छी तरह से। और बाद में हमें यहाँ पे साइड साइड से बिल्कुल इसकी Silai लगानी है। देखिए इस तरह जहाँ जहाँ मैं निशान लगा रही हूँ यहाँ पे हम Silai लगाएंगे। हमें पेपर पेस्टिंग के ऊपर Silai नहीं लगानी है। उसके बाद में हम यहाँ ऊपर भी एक Silai लगा देंगे। साइड का दोनों हिस्सा हम खुला ही रखेंगे क्योंकि वहाँ से हमें स्ट्रिप को अंदर डालनी है।
और फिर आगे वाला जो हिस्सा रहेगा उसे हम थोड़ा सा खोल देंगे ताकि हम हमारे जो स्क्वायर वाला हिस्सा है उसे लगा सकें। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो स्ट्रिप कट कर ली है। पीछे जो हम टाई करेंगे इसकी लंबाई मैंने एटीन इंच रखी है और चौड़ाई मैंने थ्री इंच ली है। तो फ्रेंड्स मुझे आपको बताना है कि मैंने ये अपना नया चैनल स्टार्ट किया है हीनाज stitching ट्यूटोरियल्स। तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। इस चैनल पे आपको हर तरह की मेरी stitching की वीडियोस मिल जाएंगी, तो आप लोग मुझे ज़रूर सपोर्ट करिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टिक कर दिया है, प्रेस से आपको बस इस तरह से इसे बैठा लेना है। तो इसके बाद सबसे पहले हम स्ट्रिप तैयार करेंगे। तो स्ट्रिप के लिए हमें बस इस तरह डबल फोल्ड करना है इसे। तो यहाँ से हम सिलाई लगा देंगे, एक तरफ से हम इसे बंद करेंगे सिल के। उसके बाद इसे बराबर करके हम साइड साइड से सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे हम स्ट्रिप तैयार करके इसे पलट लेंगे। तो एक स्ट्रिप पे हमने यहाँ सिलाई लगा दी है, दूसरे पर भी हम इसी तरह से सिलाई लगाएंगे। इसकी जगह अगर आप दूसरी स्ट्रिप बनाना चाहते हैं, जैसे हम सिंगल वाली स्ट्रिप बनाते हैं, अगर आप कपड़े से बना रहे हैं तो उसे आप डबल फोल्ड करके फिर दोबारा से फोल्ड करके भी स्ट्रिप बना सकते हैं, जैसे मैंने पहली वाली वीडियो में आपको बताई थी। तो यहाँ पे जो है हम स्ट्रिप को इस तरह से पलट देंगे। तो कोई भी ऐसी पतली चीज़ से आप इसे पलट सकते हैं, इसका पॉइंट निकाल लें। तो यहाँ पे देखिए एक स्ट्रिप हमारी तैयार हो चुकी है और दूसरी भी मैंने यहाँ पे पलट ली है। तो ये दोनों स्ट्रिप हमारी रेडी हो चुकी है। उसके बाद में हम यहाँ पे जो है हमने जो ये तैयार करके रखा था बेल्ट, इसके बिल्कुल साइड में हमने सिलाई लगाया है, इसलिए क्योंकि हमने इस कपड़े को जो है वो डबल किया हुआ है, तो कपड़ा अंदर से फोल्ड ना हो इसलिए हमने पहले सिलाई लगा दिया। उसके बाद हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और जो हमने पेपर के अंदर उसको चिपकाया है बिल्कुल उसकी किनारी पर से हम एक सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें इस तरह इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। तो ये मैंने साइड में सिलाई लगाया है, लेकिन इस सिलाई को जो है हम कट कर देंगे बाद में, क्योंकि हमें जो है वो स्ट्रिप डालनी है। इसके बाद में बिल्कुल साइड साइड से हम इस तरह शेप के बिल्कुल साइड से सिलाई लगाएंगे, कैनवस के ऊपर हमें सिलाई नहीं लगानी है। तो यहाँ पे इसका पॉइंट बहुत ही अच्छी तरह से आपको निकालना है और इसे इस तरह घुमाते हुए हम सिलाई लगाएंगे। अगर आप बुकरम यूज़ करेंगे तो उसमें जो है वो और ज़्यादा अच्छा बनेगा। अब यहाँ से जो है हम एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हुए कट कर लेंगे इस तरह से, और साइड से भी हम कट कर लेंगे। और उसके बाद जो है यहाँ पे हमें जो है इसका सेंटर पॉइंट एकदम यहाँ पे रखना है और जितना हमें आँख के लिए छोड़ना है उतना हिस्सा हम यहाँ पे छोड़ देंगे। तो मैंने यहाँ पे फोर इंच पे देखिए निशान लगाया है, आप चाहे तो थोड़ा इसे कम भी कर सकते हैं।
उसके बाद ये जो साइड वाला हिस्सा रहेगा हम ये खुला रखेंगे क्योंकि उसके अंदर से हमें जो है आ, हमारा जो कपड़ा है वो हम इसमें डाल के उसके बाद में सिलाई लगाएंगे। ये हिस्सा जो हमने पहले से बना के रखा है। और यहाँ से जो है हमें स्ट्रिप डालनी है। तो स्ट्रिप भी जो है हम यहाँ से जो हमारी सिलाई लगी हुई है वो हम अंदर की तरफ कर देंगे और जो खुला वाला हिस्सा रहेगा स्ट्रिप का वो हम बाहर की तरफ रखेंगे। तो देखिए इसे इस तरह आपको अंदर की तरफ डाल देना है। तो हमने इसलिए यहाँ पे सिलाई लगा के वापस से इसे कट करके बराबर कर दिया है क्योंकि स्ट्रिप हम इसके अंदर डाल के उसके बाद सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह स्ट्रिप जो है वो फिनिशिंग के साथ लगी हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पे पहले हम पिन लगा देंगे। इसे देखिए मैंने यहाँ पे बराबर कर लिया है। अब हम यहाँ पे पिन लगा देंगे और यहाँ पे हमें सिलाई लगानी। तो सेम इसी तरह से हम इस तरफ भी करेंगे। स्ट्रिप को पहले हम अंदर की तरफ डाल देंगे और इसमें भी जो खुला वाला हिस्सा है स्ट्रिप का वो हम बाहर की तरफ रखेंगे। तो यहाँ पे हम पहले पिन लगाएंगे। तो इस पर हमें जो है वो डबल सिलाई लगानी है। तो आपको यहाँ बीच में सिलाई ऐसी रखनी है, साइड की सिलाई सिर्फ खोलनी है। उसके बाद में से हम पलट देंगे। तो एक तरफ मैंने सिलाई लगा दी है। उसके बाद में हम दूसरी तरफ भी सेम इसी तरह से सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर भी देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके बराबर कर लेंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पे जो है वो नॉच लगा लेनी है। सिलाई मैंने साइड की खोल दी है। यहाँ पे हम हल्का सा कट लगा देंगे ताकि इसे जब हम पलटे तो हमारा जो ये पॉइंट हमने बनाया है वी शेप में आगे की तरफ वो अच्छी तरह से उभर के आए। तो दोनों तरफ मैंने देखिए इस तरह से खोला है। अब यहीं से हम इसे पलट देंगे। तो पहले हम एक तरफ की यहाँ पे स्ट्रिप निकाल लेते हैं बाहर, इसका पॉइंट निकाल देंगे नुकीली चीज़ से। तो सेम इसी तरह से हम दूसरी तरफ की भी स्ट्रिप बाहर निकाल देंगे। उसके बाद में जो सेंटर वाला पॉइंट है और उसे हम बराबर करेंगे। तो जो यहाँ पे हमने सेंटर में वी शेप दिया है इसे भी हम इसका पॉइंट अच्छी तरह से जो है सीज़र से निकाल देंगे। तो यहाँ पे आप चाहे तो इस तरह से करके बीच में पिन लगा के छोड़ सकते हैं या फिर आप चाहे तो एक सिलाई लगा दें ताकि वो पॉइंट जो है वो बाहर की तरफ ही निकला रहे, नहीं तो बार बार आपको वो पॉइंट निकालना होगा। और ये खुला वाला हिस्सा है, यहाँ से हम जो अलग से Nose piece जो हमारी नीचे वाली रहेगी वो हम अंदर की तरफ डालेंगे। तो यहाँ भी इसे बराबर करके हम पहले पिन लगा लेते हैं ताकि हमारा जो ये बेल्ट है ऊपर वाला वो बिल्कुल रेडी हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने पिन लगा दिया है और ये पॉइंट पर भी हम एक पिन लगा देंगे ताकि ये पॉइंट अच्छी तरह बाहर की तरफ रहे और बाद में हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। तो उसके बाद हमने जो ये Nose piece कट करके रखी थी यहाँ पे मैंने फोर इंच से थोड़ा सा कम यानी एक लाइन कम मैंने यहाँ पे मार्क किया है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। अब तो हमें जो है इसमें चारों तरफ सिलाई लगानी है। देखिए जैसे हमने शेप दिया है बिल्कुल उसी तरह से हम इस पर सिलाई लगाएंगे, लेकिन बीच में हम थोड़ा सा गैप छोड़ देंगे ताकि हम उसे पलट सकें। तो यहाँ पे हम एक पैर की दूरी पर से सिलाई लगाएंगे।
तो यहाँ पे हमने देखिए तीन तरफ Silai लगा दी है और एक तरफ से हम थोड़ा सा गैप छोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी गैप छोड़ दिया, उसके बाद में यहाँ पे Silai लगाएंगे। अब जो हमने गैप छोड़ा था उसे यहाँ से हम कट कर देंगे धागे को और फिर अब हमें पलट लेना है। लेकिन उससे पहले हमने जो यहाँ पे आ, सामने वाला आँख वाला हिस्सा हमारा रहेगा जो हमने थोड़ा सा गहराई में कट किया था, वहाँ पर भी मैंने कट लगा लिया है ताकि वहाँ पे शेप अच्छी तरह से आ जाए। उसके बाद में इसे हम इस तरह से टर्न कर देंगे। तो इस तरह अगर आप बनाएंगे Nose piece तो आपकी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत Nose piece बनेगी। इसका भी पॉइंट जो है आपको अच्छी तरह से निकाल लेना है। और ये वो वाला हिस्सा है जो हमारे आँख पे रहेगा, बीच वाला हिस्सा, और ये साइड का जो हम हमारे बेल्ट में लगाएंगे। तो यहाँ पे जो है हम पहले इसे बराबर करके इस तरह Silai करते जाएंगे। जो हिस्सा खुला तो उसे भी देखिए मैंने बंद कर दिया Silai लगा के। तो ये हिस्सा देखिए Nose piece का हमारा रेडी हो गया है। अब हमें बेल्ट में इसे अटैच करना है। तो इस हिस्से को हम इस तरह अंदर की तरफ डाल देंगे जो हमने गैप छोड़ा था, और फिर बराबर करते हुए इस पर Silai लगाएंगे। तो जितना हमारा जो Nose piece वाला हिस्सा है वो हम बेल्ट के अंदर पूरा डाल देंगे और फिर इसे बराबर करते हुए हम Silai लगा देंगे। तो डबल Silai मैंने यहाँ पे की है। इसे घुमाते हुए हम यहाँ पे Silai लगाएंगे जहाँ पे हमने स्ट्रिप अटैच की थी। फिर उसके बाद में हमें ऊपर भी Silai लगानी है। तो इस तरह से देखिए हम इसमें Silai लगाएंगे, बिल्कुल सीधी Silai हम ऊपर से लगा देंगे। और फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करिएगा और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे हम Silai लगा देंगे, उसके बाद में इसे घुमा देंगे। अब हमें जो है ये हिस्सा बिल्कुल इसके अंदर डाल के जो खुला वाला हिस्सा था वहाँ पे Silai लगानी है। तो सेंटर बिल्कुल आपको सेंटर में रखना है, इसका पॉइंट जो सेंटर में रहना चाहिए। और ये बीच में जो डोरी लगानी है, ये ब्लैक वाली डोरी मैंने ली है, आप चाहें तो इलास्टिक भी लगा सकते हैं। बिल्कुल सेंटर में मैं यहाँ ऊपर से लगा रही हूँ क्योंकि अगर मुझे निकालना होगा तो वो आसानी हो जाएगी मेरे लिए, इसलिए मैंने इसे अंदर की तरफ इस तरह से लगाया है। और यहाँ पे हमारी Nose piece बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अगर आपको परमानेंट लगानी है तो आपको Silai के अंदर से इसे लगानी होगी। तो मैं इसे आपको पहन के बता रही हूँ। तो देखिए आपको बस इस तरह से इसे पहनना है। और अगर आप इसको जो है डेकोरेट करना चाहते हैं तो सामने वाले हिस्से पे आप डायमंड भी लगा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन Nose piece जितनी सिंपल रहती है उतनी अच्छी दिखाई देती है। तो मैंने यहाँ पे देखिए बीच में डोरी का यूज़ किया है। अगर आप लोग मेरा वीडियो देखते हैं तो मुझे एक कमेंट ज़रूर करें ताकि मुझे पता चले कि आ, मेरा वीडियो जो है आप लोगों को कैसा लगा। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। दुआओं में याद रखिए। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।